लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें अरण तौन की केस की पिपर्स तैयार करवा दी हैं आज मैं उन्हें कोल बिशवा दूँ चीक है इंस्पेक्टर साब आपने तो मेरी जिंदगी ही बतल दी आज अपने साथ अपने जच्चेर भाई को लाएं कि इंस्पेक्टर साब के पाउं छोड़ा आगो अरे रे रे फिक्ख्या कर रहे हैं अपर कि अब तो गुनेगर सुधर ना भी चाहे तो गुना उसका पीछा नहीं चोड़ता बस यही बात इसे इतने रोज समझाने के बाद अब यह गुना के रास्ते को छोड़ने को तयार हुआ है वनना यह तो इतना बोला इतना बोला कि एक बार मेरी भी बोलती बंदों करना है अब यह मेरे साथ शराफत की जिंदेगी गुजारे मचलता है कलकोट में डॉन का केस है कुछ हानवीन करना है मैं लॉड अब मेरा गवा है रमेश तेजानी मिस्टर रमेश क्या सच है कि बारह अक्तुबर की रात को इस्पेक्टर करन सक्सेना ने तुम्हें गरफतार किया था जी सच है किस जिर्म में मुझे नहीं मालूब कि गवा को बिना किसी जुर्म की गिर्फतार किया गया कि पहले सवाल आपसे यह कि ब गुनाह रमेश तेजानी को कि जुर्म के तरह त आपने गिर्फतार किया है गयर कानूनी हत्यार रखने के चुर्म में उस गुर्ण के अपने रिपोर्ट दरश की थी कि जी नहीं क्यों कि दरहब सल जर एक खर कानूनी हत्यार बेचने वाले को पकड़ने से उन गुण्यगारों का मसला हल नहीं हो सकता मैं तो सिर्फ इस छोड़ी सी कड़ी का सहरा लेकर उनके मुकाम तक पहुंचना चाहता था और इसलिए तुमने कानून को खेलोना समझ कर उसके काइदों से खेला और एक मुझरिम को ना मुझरिम रहने दिया और नहीं उसे सच्चा कभाव बना सके जब कि गुनाहगार है ये आदमी किसका नाब है राघव किसका बयार लिया जाए मिलोड कर दो कि मिलोड इस्पेक्टर सूरज अदालत में नहीं रोश्री लेकर आये हैं उन्होंने मुल्जिम राघव को हथियार समय रंगे हाथों गिरफतार किया और मुल्जिम पुलीस के साम र्म ने एक्माले जुर्म किया जिसे वो अदालत के सामने भी मानने के लिए तयार है हाँ तो मुल्जिम राघव क्या जैशी तुम गायरकानूरी हथियार का धंदा करते हो किक यह भी सच है कि ऐस इस्पेक्टर सूरज ने तकल तुमारे घर से माल बरामत किया था वह तु पहले में पुली स्टेशन में मिला था इसके बड़े भाई रमेश ने मुझा पताया कि बड़ा बर्बोला किसम का आदमी है इस शक्स को इंस्पेक्टर करन बर्बोला बताकर आज भी अदालत को दोखा दे रहे हैं हकिकत में वो जनम से गूंगा है और जिस रमेश को इस मुल्जिम का भाई बता रहे हैं दोनों का आपस में दूर दूर तक कोई रिष्टा नहीं अगर इस पूरे केस में आपस में किसी का गहना तालुक है मिलाड तो वो है इस्पेक्टर करन और रमेश के बीच जुराधों के गुनाहों पर परदा डालने के लिए आपस में मिल गए और पुलिस डिपार्टमेंट को दोखा देने के लिए रमेश को परदी मुख्विर बना दिया और इन दोनों के बीच शड़ेंतर का शिकार हुए मिस्टर डॉन जो समंदर के किनारे अपनी बोट में बैठकर फिशिंग कर रहे इस शरीफ मेंसे मशली पकटने के सामान के अलावा और उख नहीं मिला यह उसकी रिपॉर्ट जो इस्पेक्टर सुर्द के तैयार कि इस रिपॉर्ट के साथ अब जो सबूत मैं अदालत के सामने रखने वाला हो उसे दुनिया की कोई अदालत जुट्रा नहीं सकती ये सबूत देखकर एक जज होने के नाते आप पर एक पहार फुट पड़ेगा और एक पाप होने के नाते आपकी उम्मीद है आपके सपने तूट कर बिखर जाएंगे मिलाउट यहाँ एक और मुल्जिम खड़ा है जिसने अपने गुना कबूल किये है और दूसरी ओर एक पुलीस अफसर कि जिस पर मुल्जिम को पना देने का जिर्म साबित होता है मेरी आदालत से दरक्वास्त है कि इसका नयाय करे और मेरे मुखकिल मिस्टर डॉन को बाइज़त रिहा करे थैंकी मिलाउट यहादालत मिस्टर डॉन को चुर्म नसाबित होने के वज़ज़ से बाइज़त रिहा करती है यह अदालत मुझरिम रागव को गयर कानूनी हथ्यार रखने के चुर्म में आठ साल कैद बामुशक्त की ज़दा देती है और पुलिश हेड़कोर्टर्स को हुक्न देती है कि वो इंस्पेक्टर करन सक्षेना के खिलाफ सख से सख करवाई करें यह नामून की महिजारी दुश्मनों का पता इस मर्दबा भारी बड़ा होगा इसे कानून ने करन को गुनहेकार समझ दिया पर आप लूसे गलत समझें कहा कि इंसानियत है कानून इंसानियत की दलीयों पर ठिकावा नहीं है दिप्या मेरे लाग समझाने पर भी कानून को अपने हाथ में लेकर कानून के साथ खिलवार करता रहा है वो खैर अभी तो उसने अपने किये का आगाज देखा है अन्जाम तो वक्त आने पर बता चलेगा लेकिन भिलाल में इस बारे में कोई दलील नहीं सुनना चाहता जच साथ तुम? आज आपकी जज़्जमन्ट गलत हो गई जच साथ क्या मतलब है तुम्हारा? मैं उस फैसले के बारे में कहना चाहता हूँ जच साथ जिसे आप आज सुना क्या है सच्छा ये है कि करन निर्दोश है उन्होंने मेरी मजबूरी पे तरस खा कर मुझे सजा मिलने से बचा दिया और मेरे गुनाहों की सजा उन्हें भुकद नी पड़ी तुम्हारा मतलब बैच जाओ बैच जाओ पूरी बात बताओ अरे भाई समधी तो ससुराल से आ गया और हम बाराती भी हाजर है लेकिन दुला रमेश का हाँ है पापा जी रमेश अभी तक घर नहीं पहुंचा पापा जी पता नहीं उस हरामजादे को आसमान निकल गया या जमीन खा गई जमीन खा गई नहीं जमीन खा जाएगी अपने आशू सूप जाए तो आदमी दूसरों के आशू पहुंचने चला जाता है मुझे मालूम है वो कहा होगा यह आज मुझ से क्या हो गया किसकी सदा किसको देजी उस देउता को जिसे एक जाल में भसाया गया असली मुझरे में वो तरिंदा भुजंग हाँ भुजंग और आज इस तरिंदे के पंजों से तुम भी नहीं बच पाओगे रमेश शेहर की तरफ भाग रहा है पीदर की मौत मरेगा जैस साहब बड़े अफसोस की बात है मेरे बारे में आप कुछ ज्यादा ही जान गए है भाईया ने कहा था शाम तक आ जाएंगे अभी तक आए नहीं नत्राशा भाईया भाईया यह क्या हो गया भाईया यह सब कैसे हुआ किसने के तुमारे हालत मुझे बता भाईया यह सब कैसे हुआ मुझे बताईये किनने की तुमारे हालत मुझे बहुत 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 बढ़ी बूल किया भाईया मैं उन लोगों की जिंदगी आराम कर दूंगे उन्हें जैन से नहीं जीने दूंगे आपने से ने जीन जीने से बाईया जी किया चुक्त की शचारे आप मुझे आप इजनादीशिए पिदाजी मैं निर्दोशूप पिदाजी मैं निर्दोशूप पिदाजी आप मुझे छोड़ कर क्यों जिलेगे करन मुझे सक्सेना साथ की माउट का बहुत दुख है लेकिन उससे ज्यादा दुख इस बात का है कि तमाम हालात को देखते हुए मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता याद है मैंने तुमसे एक बार कहा था कि कभी कभी कानून का फंदा उल्टे अपने गले में आ पड़ता है देख लो आज वहीं हुआ आ कि मैं जानता हू तिम निर्दोश हों पर इससे तुम्हारा किया तो नहीं मिट जाएगा मैं जानता हूं कि देश-द्रोगी के साथ तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं तर शायेंगे जो दालत में तो उद्धान थालो Punch सब्च म में मुल पौलाл तो चाहते हैं कि नाशहिस दार्चीन लिये जाए ना बेल्ट उतर बाली जाए तुम्हें सस्पेंट कर तीर जाए तो मैं तुम्हे घ Tag 2 औरजन की यह तो तुम्हेंक तो मुझे ताइन कना होगा एंघ क्षोड़िये तो कहते हैं कि मैं भी Cath 21 1 ये सितारे उतार तुम तर ऐसा करने से पिताजी को दिया हुआ वचन जूटा हो जाएगा और मैं खुद अपनी नजरों में किर जाओंगा जब मैंने अदालत में कोई सफाई पेश नहीं की तो मैं आपके सामने में किसी सुनवाई की उमीद नहीं रखता और इतना याद रखी का सर के मेरी इस खामोशी के पीछे जौला मखी है जिस दिन ये जौला मखी भाटेगा उस दिन कानून की आखे खुल जाएगे और मेरा कलंग भी मिट जाएगा करण कि तुम्हारी ये बद्दामी सोसाइटी और दुनिया के लिए एक बद्दमाद डाग बन चुका है क्या तुम चाहते हो कि बद्दामी के चीनटे मेरी बेटी पर भी पड़े इना मतलब अब आपकी बद्दामी मेरी बद्दनामी अपने सर लेके घूम्यों इस तो मे कि अब इस अंगुठी का बोज कि अपने बद्नामे के साथ नहीं उठा सकता हूँ कि चलो ड्राइवर करन करन अगर तुम्हें समझते हो कि अंगुठी लोटा देने से दिलों की महबत खत्म हो जाती है तो यह तुम्हारी भूल है करन तिद्या दुनिया ने मेरी सचाइक को जुटला कर मुझे बदनाम कर दिया है और तुम्हारे पिताजी यह कभी नहीं चाह करें है तो इसलिए तुम्हारे लिए है यह उगा desa कि चुछ बुछ जाओ कि व 2-1 कारन करन कि करें, करें यह पुली स्टेशन है या कबार खाना रिपोर्ट दिखाने का लाना, साहब का ला रहे हैं साहब आप, वर्दी पहने गई है ठांगे क्या सार, यहां के लोगों को ऐसी वर्दी अच्छी लगती है अगर पतलून पहन करो तो पूरी वर्दी उतार कर ले जाते हैं साहब आइदा कभी मुझे तुम ऐसे नजर आए तो मैं तुम्हें बहार नंगा टांग दूगा समझें जी साहब अगर एक कदम आगे बढ़े तो हम चिलाएं के ठानेदा सबको बुलाई देंगे हां अरे यहां तो हमार राज चला थे बबुनी और थाने दारन के धमिया पतलून उतार लिया करा था अच्छा आज तो तुम्हें हमेरे साथ चला ही गपड़ी चलो ना हट तुम लोग मेरे साथ जबरदस्ति नहीं कर सकते अगर बापू का पैसला है तो वही कर लें इस पैसे वाले से साधी मैं तो जैसे साधी करूंगी उससे प्यार करती हो और उसके लिए पी जान भी दे दूंगी तुम लोग सुनलो लेकिन तुम लोगों के साथ मैं घन नहीं जाने वाली हूँ अरे जैहा कैसे ना तू जान लोकेर कानूनी की अवलाद हिया का कानून हमाएं यह माधो पूरा है यहां बड़े-बड़े गुंदे हमार नाम से ठंडे हो जाएं समझे करहीं कर दाटित एकन को जोपर का ओन्हाए यह आए लन डरा से चुटिंग जब लिए चुटिंग राइस सकति लिए की कॉर और इंते हुद्ग का। आप है कमन हम हाज जैसिंग जैसिंग अरे तुम हाज क्यों नहीं है जैसिंग अगर आप चाहें तो हम एक सेंसेशन क्रियेट कर सकते हैं वो कैसे अगर तुम मारा उनों तो एक बात पूशी पूशो कुछ तुम नाज गाना कुछ ठमकाउं का लगाई लिए थो धोड़ा क्या बहुत जानत है वह दूसरों को नचाना पर तुहार कहने से हम कहें नाज है पहादर ये जैसें कौन है हर दो पन्ने बाद उसकी नामजद रिपोर्ट है और पुलीस जेब में हदकरी डाले बुग मैं बैठी उसे आज तक रिपतार के नहीं किया करें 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 झाल झाल